सोफिया बुल्गारिया में आयोजित मिसेज यूनिवर्स पेजेंट प्रतियोगिता में कारा फाउंडेशन एवं कारा फाउंडेशन की डायरेक्टर ज़ोया सिराज शेख ने तीसरी रनर अप का खिताब हासिल कर विदेश में अपनी छाप छोड़ी है और भारत का नाम बुल्गारिया की धरती पर रोशन किया है। अपनी सफलता में जोड़ने के लिए उन्हें most artistic national costume award से भी सम्मानित किया गया और अन्य तीन खिताब जिसमें Mrs Universe brilliance award, top 25 Mrs Universe की श्रेणी में जगह और Mrs Universe third runner up से सम्मानित किया गया है। भारत का नाम रोशन करने वाली ज़ोया सिराज शेख का आज nagpur में आगमन हुआ, जहां NAFS fire and safety college nagpur के कमांडर्स और जवानों ने डॉक्टर सुशांत कुमार के नेतृत्व में nagpur एयरपोर्ट पर उन्हें सलामी देकर ज़ोया सिराज शेख का शानदार स्वागत किया। उनकी इस सफलता के सफर पर उनसे बात की है संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने।
मिसेस यूनिवर्स की कंपटीशन हाल ही में संपन्न हुई है, जिसमें थर्ड रनर अप जो है, आ, मिसेस ज़ोया सिराज शेख ये बनी है और इसके साथ ही उन्होंने कई किताब भी अपने नाम किए हैं। हम उनसे आज बातचीत करेंगे और जानेंगे कि कैसा ये सफ़र था उनका। क्या बताओ?
मेरा सफ़र बहुत अच्छा था, उतना ही टफ भी था, लेकिन मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैंने वहाँ पे जाकर चार चार टाइटल लेकर आ रही हूँ मैं। सबसे पहले, अ, हम लोगों को वहाँ पे सब टाइटल अवार्ड मिला, तो सब टाइटल अवार्ड में मुझे brilliance award, Mrs Universe brilliance award से नवाजा गया। फिर सेकंड मेरा, अ, सब लोगों का वहाँ पे हंड्रेड कंटेस्टेंट थे जिनका ना, अ, बेस्ट नेशनल कॉस्ट्यूम का भी एक, अ, एक वॉक होता है। आपको अपने, आपको अपने अपने देश का जो भी एक स-, स्पेशल सिंबल है उसको लेकर आपको रिप्रेजेंट करना होता है। तो मैंने हॉर्स लिया था, मेरा सिंबल हॉर्स का था और मुझे बेस्ट आर्टिस्टिक नेशनल कॉस्ट्यूम का भी अवार्ड मिला। एंड मैं टॉप ट्वेंटी फाइव में भी आई और फिर टॉप फाइव में आकर मैंने अपना थर्ड रनर अप के लिए मैंने अपना पोजीशन बना। तो ये इंडिया के लिए बहुत गौरव की बात है कि पैंतालीस सालों में, अ, फर्स्ट टाइम कोई इंडियन थर्ड, अ, रनर अप बनकर आई है और साथ में चार टाइटल भी लेकर आई है कि थर्ड रनर अप के साथ में मैंने बेस्ट आर्टिस्टिक नेशनल कॉस्ट्यूम भी विन किया है। तो ये मेरे लिए बहुत प्राउड की बात है और मुझे, मुझे गर्व है कि मैं इंडिया की बेटी हूँ।
बिल्कुल, अ, पूरे देश को गर्व है कि आपने चार टाइटल के साथ थर्ड रनर अप का भी मान, अब सम्मान जो है अपने नाम किया है। क्या बताना चाहोगे इस सफ़र के लिए आपने किस तरह से तैयारियां की थी और इस तैयारी में आपके साथ कौन-कौन था?
आ, देखिए, तैयारियां तो मेरी तीन महीने से चल रही है, बहुत हार्डवर्क चल रहा है, डाइट चल रहा है, रैम्प वॉक चल रहा है, अ, स्किन का चल रहा है, डें-, डेंटिस्ट का चल रहा है, सारी चीज़ें, अ, मतलब एक ट्रेनिंग जो होती है वो स्टार्ट हो जाती है। तो उसमें तो आपको हार्डवर्क करना ही है, आपको अच्छा दिखना है, आपको अच्छा रहना है। सब बोलते हैं ना, सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक आपके अच्छा दिखना चाहिए। तो ये हमा-, ये हमारी पर्सनालिटी को भी इन्हांस करती है कि आप अपने आप को किस काबिल बना रहे हो। तो इसमें मेरा परिवार का, मेरे बच्चों का, मेरी बहनों का, मेरी माँ का, मेरे पति का सबसे बड़ा स-, सपोर्ट जो है वो मेरे पति का है।
Megha Kapoor Amazer she is makeup artist इन्होंने भी मुझे बहुत सपोर्ट किया बिकॉज़ इन्हों ये अगर मुझे इस चीज़ के लिए मनाते नहीं कि आप इंटरनेशनल जाओ तो शायद मैं इंटरनेशनल के लिए कभी सोचती नहीं। तो thanks to Megha Kapoor Amazer कि उन्होंने मुझे इसके लिए आ, मतलब इन्होंने मुझे बहुत अप्रोच किया कि आप जाओ आप जाओ। तो फिर मैं गई और इन्होंने इतना अच्छा मेकअप दिया है मुझे कि अगर आ, वो आप देखोगे तो आपको समझ में कि brown skin you know foreigners की जो स्किन होती है वो बहुत वाइट होती है, उनमें एक ब्राउन स्किन बहुत अलग हटके ही दिख रही थी। तो हर कोई बोल रहा था कि शी इज़ डिजर्विंग मतलब you know तो ये मेरे लिए बहुत प्राउड की बात है कि जब अलग कंट्री के लोग आपको बोलते हैं कि आप डिज़र्व करते हो तो इससे बड़ा प्राउड कुछ हो ही नहीं सकता है। तो ये मेरे लिए बहुत अच्छा ये सफ़र मेरा बहुत अच्छा था।
बिल्कुल, दो बच्चे आपके हैं, उसके बाद इसे इस तरह से मेंटेन होना, इसके बाद वहाँ मतलब दूसरे देश में जाके इतनी सारी कंट्रीज़ की जो मिसेज थी उनके साथ ये एक लड़ाई थी। हाँ, लड़ाई थी, ये लड़ाई आपने जीती है।
एक्चुअली लड़ाई थी।
और क्या बताना चाहोगे आपके जैसे अदर मिसेज को जो इस कंपटीशन में आना चाहते हैं?
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगी कि जो औरतें ऐसा कहती है कि नहीं मैं कुछ नहीं कर सकती, मेरे ऊपर इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरे पति की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बच्चों की है, सास की है, बहुत सारी ऐसे लोगों को रहता है कि आ, मेरी कुछ करने की इच्छा है पर मुझे प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है। मैं बोलती हूँ कि ऐसी औरतों को जो एक प्लेटफॉर्म चाहती है तो बस एक कदम आप बाहर निकालो और हर पति ने अपनी बीवी को सपोर्ट भी करना चाहिए, परिवार ने सपोर्ट करना चाहिए। बिना उनके सपोर्ट की एक औरत भी कुछ नहीं कर सकती है, क्योंकि नो अगर आप किसी चीज़ में आपको लड़ाई लड़नी है तो आपका परिवार का सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है। बिना सपोर्ट के आप कुछ नहीं कर सकती। तो मेरा यही बोलना है कि आपको एक मौका भी लाइफ में कभी मिले आगे बढ़ने का तो प्लीज़ कदम उठाइए और आगे बढ़िए।
बिल्कुल, जिस तरह से आपने मतलब यहाँ तक आप पहुँचे हो, इसके बाद आगे आप क्या करना चाहोगे? इसी क्षेत्र में आगे बढ़ने वाले हो, क्या अपकमिंग आपके प्रोजेक्ट है?
एक्चुअली मेरा प्रोडक्शन हाउस है आ, कारा प्रोडक्शन, तो उसको मैं बहुत जल्दी अभी लॉन्च करने वाली हूँ। उसमें हम लोग एल्बम सॉन्ग्स वगैरह बनाने वाले हैं। प्रोड्यूसर बन के काम करना ज़्यादा पसंद करूँगी कि लोगों को मैं अपॉर्चुनिटी दूँ, लोग मुझे अपॉर्चुनिटी ना दे। और रही बात इसकी कि मॉडलिंग, तो मेरा ऐसा कोई सपना नहीं है। मुझे मेरा फाउंडेशन को बहुत आगे बढ़ाना है, कारा फाउंडेशन। मुझे लोगों की मदद करने में बचपन से ही मुझे बहुत शौक़ रहा है, तो मैं चाहती हूँ कि मैं बस लोगों की मदद कर सकूँ, जैस जिस हाल में मैं चाहूँ उस हाल में मैं मतलब जैसे लोगों को नीड हो वैसे। मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं अंडर प्रिविलेज चाइल्ड, विडोज़, माल नरिश बच्चे और ऐसे ओल्ड एज पीपल जिन लोगों को नीड होती है, ऐसे लोगों के लिए मैं वर्क करती हूँ। तो मुझे अच्छा लगेगा कि मेरा फाउंडेशन आगे बढ़े, क्योंकि मैं इसको बहुत अलग लेवल पे लेके जाना चाहती हूँ। तो मैं बेसिकली मेरा जो काम है मेरे फाउंडेशन को लेके करना चाहती हूँ और मेरे प्रोडक्शन हाउस पे मैं फोकस करना चाहूँगी। वैसे बीइंग अ वुमन और एज एन प्रोफेशनल मैं इंटीरियर डिज़ाइनर हूँ, तो उसके लिए भी मुझे बहुत प्राउड है कि एक औरत इंटीरियर डिज़ाइनर तभी बन पाती है जब वो क्रिएटिव होती है, तो क्रिएटिविटी तो हर फील्ड में काम आती है, तो ये मुझे यहाँ पे भी आ, काम आई है।
तो बिल्कुल आ, आपने जैसे कहा कि आप कारा फाउंडेशन से जो काम करती हो, जिसमें अंडर प्रिविलेज लोग हो या विडोज़ हो, उनके लिए अगर कई कई मतलब कई बार मतलब कभी ऐसा होता है कि एक लेडी आती है और उसे आपके जैसा मतलब मिस यूनि मिसेस यूनिवर्स के लिए जाना है और आप उन्हें गाइडेंस करोगी या ऐसा कभी कुछ होता है तो?
पक्का पक्का बिल्कुल। अगर कोई और एक भारत की बेटी अगर देश के लिए फिर से जाना चाहेगी, क्योंकि देखिए ये बहुत लोग अवेयर नहीं होते हैं कि what is Mrs Universe, what is Mrs World. जो लोग पेजेंट्री, ये ज़रूरी नहीं है कि आप मॉडलिंग में मतलब आप मॉडल ही बनो, आप आपको यहाँ पे जाने के बाद बहुत सारे रास्ते खुलते हैं। लोग इसको पता नहीं क्यों गलत नज़र से देखते हैं, पर मेरा ऐसा बोलना है कि आप एक बार एक छोटे से पेजेंट में जाकर देखो, आपको पता चलेगा कितना हार्ड वर्क होता है। एक औरत ही एक औरत से जलती है, पता है, एक औरत ही एक औरत का औरत की टांग खींचती है। तो प्लीज़ जाइए एक बार ऐसा कर कर देखिए, तो आपको पता चलेगा कि ये आ, ये पेजेंट क्या है। ये आ, एक स्टेज मिलता है, तो स्टेज पे परफॉर्म करके देखिए, आपको पता चलेगा। आप इतनी पब्लिक में जब आप लोगों के सामने आते हो और जब बात करते हो तो आपको एक खुद में एक कॉन्फिडेंट आता है कि अरे आप क्या कर रहे हो। तो दैट इज़ वेरी गुड. तो बिल्कुल जिसको भी अगर ऐसा प्लेटफॉर्म कभी आ, कोई चाहता है तो मैं उसके लिए हमेशा खड़ी हूँ, मैं उसे गाइडेंस करूँगी, मैं उसे बताऊँगी कैसे करना है, क्या करना है। वेलकम है ऐसे लोगों के लिए।
लास्ट सवाल अब और महत्वपूर्ण, आपकी प्रेरणा कौन रहा था आगे बढ़ने से पहले, यहाँ मतलब प्लेटफॉर्म पे जाने से पहले, और आपको आप इसका श्रेय किसे देना चाहोगे?
देखिए, मेरे सबसे पहले तो मेरे हस्बैंड मेरे हस्बैंड मुझे हमेशा कहते थे कि ये जो घर के अंदर तुम करती रहती हो, ये सब तुम बाहर जाकर अपना जो टैलेंट है वो बाहर जाकर दिखाओ। तो मेरा बेटा है, कहाँ गया ये? मेरा बेटा है, आ, उसने मुझे सबसे ज़्यादा प्रेरित किया, बिकॉज़ वो मुझे बोलता था कि मेरी मम्मा इज़ अ प्रिंसेस. वो मैं जब भी रेडी होती थी तो वो लोगों को बोलता था यू know मेरी मम्मा is look like a princess. तो आई थॉट कि यार ये प्रिंसेस, तो वो बाजू वालों को बुलाकर लाता था और बोलता था कि आप देखो तो मेरी मम्मा को, मेरी मम्मा तो पूरी प्रिंसेस दिख रही है। तो वो सब आते थे मुझे देखने के लिए, तो बोले क्या हो गया, तो वो लोग बोलते कि अरे आपका बेटा बोल रहा है कि मेरी मम्मा तो प्रिंसेस दिख रही है। तो मुझे एक दिन बोलता है मम्मा आप ना क्राउन पहनो। मैंने बोला बेटा क्राउन ऐसे नहीं पहना जाता है। तो फिर मैंने उसे पूछा तो उसने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया, उसने मुझे बहुत पोक किया, मम्मा आप जाओ आप जाओ। देखो शायद लोगों को ऐसा लगता होगा, मुझे नहीं पता लोगों की मेंटालिटी क्या है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जो आपका परिवार चाहता है वो आप करो। आप अपने परिवार के लिए आपकी सबसे पहली प्रायोरिटी आपके बच्चे होते हैं, आपका पति होता है। अगर उनका सपोर्ट है तो आपने ज़रूर करना चाहिए। तो मेरे बेटे ने सबसे बड़ी जो प्रेरणा है वो मेरा बेटा है। उसने मुझे इस चीज़ के लिए पोक किया, उसने मुझे इस चीज़ के लिए आगे बढ़ाया, और शायद आज मैं मिसेस यूनिवर्स बनकर भी आई हूँ तो शायद मैं उसकी वजह से बन के आई हूँ।
Thank you. तो हमारे साथ मिसेस यूनिवर्स की third runner up Mrs ज़ोया सिराज शेख थे और उन्होंने अपनी जो जर्नी है हमारे साथ यहाँ शेयर की है और किस तरह से उनके अप एंड डाउन है, किस तरह से वो आगे बढ़ी है, ये भी उन्होंने कहा है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.